हेलो दोस्तों, एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। तो इस वीडियो में मैं एक्सप्लेन करने वाली हूँ Fahlanruk एपिसोड सिक्स का पार्ट वन। इस एपिसोड की शुरुआत पिंग से होती है। आज उसने अपने क्यूट बॉयज़ पेज में एक बहुत ही अच्छे लाइंस पोस्ट किए। वो लाइंस ऐसे थे कि टाइम जो है हमें काफ़ी कुछ सिखा जाती है। बहुत सारी चीज़ें, बातें भले ही कुछ ही टाइम में हो जाती है। इसका ये मतलब निकलता है कि टाइम हमारे लाइफ को बहुत रिफ्लेक्ट करती है, पर कभी-कभी यही वक्त कुछ ऐसे सिचुएशन क्रिएट कर देती है जो हमें डरा कर रख देते हैं। हम उसे अवॉइड करते हैं, लेकिन इसी वक्त के बाद शायद कुछ अच्छे बदलाव भी एग्जिस्ट करते हैं जैसे हमने सोचा भी नहीं होता है। और ये बात स्पेशली लव में बिल्कुल सही बैठती है। तो पिछले एपिसोड में पिंग ने फलान को कॉल करके बताया कि क्रॉप डॉग म्यूजिक बार में उसने शरबत को देखा, उसकी हालत कुछ ठीक नहीं लग रही। बस फा ने इतना सुनते स्पोर्ट्स ड्रेस चेंज भी नहीं किया और वैसे ही बार के लिए निकल गया। शरबत भी नशे में धुत। बार का ओनर उसके पास आया। शेयर डोंट वरी, मेरे दोस्त आपके लिए दूसरा गिटार लेकर आ रहे हैं। वो आपका वाला जितना अच्छा साउंड तो नहीं करेगा, पर काम चलाओ बढ़िया है। शेयर उल्टा उसी को सॉरी बोलने लगा, क्योंकि कुछ देर पहले फा समझकर उसने उसी आदमी को फोन पर डांट दिया था। ओनर फिर शेयर को थैंक्स बोलने लगा, thank you so much share, तुमने मेरी बात मानी। आज यहाँ बर्थडे पार्टी ऑर्गेनाइज किया गया है और जो यहाँ आज परफॉर्म करने वाला था उसका एक्सीडेंट हो गया। मैंने बहुत सारे लोगों को कॉल किया पर उधर से बस ना में जवाब मिला। थैंक यू सो मच, तुमने मेरी बात रखी। शेयर ने भी उसको बोला, मुझे आपकी हेल्प करके अच्छा लगेगा, पर अभी मुझे अकेले में थोड़ी देर टाइम चाहिए, प्लीज़। ओनर वहाँ से चला गया और फा भी शेयर के गिटार के साथ उसके पास पहुँचा। शेयर, पिंग ने मुझे कॉल करके बताया कि तुम यहाँ हो और तुम्हारे पास गिटार भी नहीं है तो मैं ले आया। शरबत भी उसे वहाँ देखकर हैरान हो गया, पर फिर उसने फा से गिटार ले लिया, उसे थैंक्स भी बोला, लेकिन फिर उसे इग्नोर करके चला गया। टेप भी उस नामवान लड़की के साथ बैठा था। एक दूसरे को दोनों देखकर स्माइल किए जा रहे थे। लड़की टेप से कहने लगी, हम टेक्स्ट पर बात करते हैं तो ठीक है, पर सामने से तुम थोड़े शर्मीले हो। टेप भी फ्लो में बोलने लगा, हाँ, जब मैं खूबसूरत लड़कियों के साथ होता हूँ तो मेरा दिल बहुत फास्ट बीट करता है। लड़की ने मौके का फायदा उठाया, और जब मैं तुम्हारे साथ होती हूँ तो मेरा दिल भी बहुत ज़्यादा फास्ट बीट करता है, तुम छूकर देखना चाहोगे? फिर वो टेप का हाथ पकड़कर अपने दिल के करीब लेकर जाने लगी, लेकिन पिंग भी फा के साथ वहां पहुंच गया। उसने थोड़ी सी आहट दी और लड़की ने टेप का हाथ छोड़ दिया। टेप फिर पिंग को बोलने लगा, तो फाइनली तुम फा को यहाँ लेकर आ ही गए। पिंग ने अपनी सफाई दी, मैं इसे यहाँ लेकर नहीं आया, मैंने कुछ बताया इसे और ये खुद ही यहाँ आ गया। टेप फिर फा को बोलने लगा, और फा तुम भी ऐसे ही आ गए बिना चेंज किया, क्या बात है? फा ने उसे सीधे बोल दिया, मुझे पीने का मन कर रहा था और कुछ भी बात नहीं है। टेप को फा से तो कोई जवाब नहीं मिला, लेकिन स्टेज पर शेयर को देखकर उसे सब मामला समझ आ गया। नामान ने भी फा को हेलो बोला, उसके लिए ड्रिंक प्रिपेयर करने लगी।
पर फा को ओवरफ्लो ब्यूटी में कहाँ इंटरेस्ट है। सीयर ने भी ऑडियंस को चीयर किया। उन्हें बताया कि वो आज सब्सटीट्यूट के तौर पर परफॉर्म कर रहा है। फिर उसने गाना शुरू किया। इन चारों ने भी पीना शुरू किया। टेप और वो लड़की तो स्वीट कपल की तरह बिहेव कर रहे थे, जो कि बिल्कुल भी नहीं है। और उन्हें ऐसे देखकर पिंक को जो तकलीफ महसूस हुई वो टेप नहीं समझ पाया। पिंक कुछ बोल तो नहीं सकता था, बस वो शराब का घूंट पीकर रह गया। टेप ने भी उसे नोटिस किया, पर बात को उसने सीरियसली नहीं लिया। वहीं दूसरी तरफ गियर भी प्रिंस को घर छोड़ने गया। सीयर ने उसे एक मौका जो दिया था, लेकिन प्रिंस को शहरबित की बहुत फिक्र हो रही थी। उसने गियर को भी ये बात बताई, गियर आजकल सीयर जो है बहुत स्ट्रेंज बिहेव करता है, पहले वो ऐसा नहीं था, वो मेरे कॉल का रिप्लाई भी नहीं दे रहा, पता नहीं कहाँ होगा। गियर उसे कहने लगा, प्रिंस तुमने कहा था ना सीयर गाना लिखने के लिए कभी-कभी अलोन प्लेस ढूंढता है, तो हो सकता है वो अभी वही कर रहा होगा। प्रिंस ने परेशानी जताई, लेकिन गियर जब भी वो ऐसा करता था तो पहले वो मुझे बता देता था, लेकिन इस बार नहीं। गियर बोलने लगा, प्रिंस ऐसा लगता है तुम सीयर की बहुत परवाह करते हो। प्रिंस ने हाँ में आंसर किया, हाँ गियर, वो मेरा इकलौता बेस्ट फ्रेंड है जो हमेशा मेरी केयर करता है, मेरी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करता है, मेरा ख्याल रखता है, पर मैं एक अच्छा दोस्त नहीं हूँ। वो प्रॉब्लम में है और मैं उसके हेल्प में नहीं कर रहा, वो अपने सारे प्रॉब्लम्स खुद ही सॉल्व कर लेता है। गियर ने प्रिंस का हाथ थाम लिया। प्रिंस, आई थिंक शेर ऐसा नहीं सोचता होगा। देखो हमेशा ना तुम्हें वो पर्सन नहीं चाहिए होता है जो तुम्हारा ख्याल रखे, बल्कि उस पर भी ध्यान देना चाहिए जो तुम्हें सपोर्ट करने के लिए है। प्रिंस ने भी गियर का हाथ थाम लिया। Gear thank you so much, तुम हमेशा मेरे साथ रहे, मुझे मूवी लेकर जाते हो, मेरे साथ खाना खाते हो, मेरा ख्याल रखते हो। अब मुझे लगने लगा है कि मेरा एक और बेस्ट फ्रेंड मिल गया है मुझे। गियर को खुशी हुई, फाइनली वो प्रिंस का दोस्त तो बना, पर क्या उसका लव भी उसे नसीब हो पाएगा? इधर बाहर में फालान की हालत तो और खराब हो गई। उसने बोतल पे बोतल शराब पीना शुरू कर दिया। टेप और पिंग भी उसे लेकर वरीड हो गए, पर फा को कहाँ होश है, वो तो प्यार में पड़ चुका है। सीयर के परफॉर्मेंस खत्म हो गए, वो अपना गिटार लेकर बाहर के बाहर निकल गया। फा भी उसके पीछे जाने लगा। पिंग ने उसे रोक लिया, फा कहाँ जा रहे हो तुम? फालान ने उसे सुना दिया, पिंग मैं टॉयलेट जा रहा हूँ, तुम्हें भी हेल्प करने के लिए जाना है। फा तो उसे सुनाकर चला गया, लेकिन पिंग को अब बात स्ट्रेंज लगी। टेप, तुम्हें नहीं लगता फा कुछ स्ट्रेंज बिहेव कर रहा है? टेप भोले पिंग को समझाने लगा, पिंग तुमने कभी फा को ऐसे बिना ड्रेसअप के बाहर जाते देखा है? बिल्कुल नहीं। फलान भी सीधे शेर के पीछे आ गया। शेर रुक जाओ, तुम्हें हुआ क्या है? मैंने कुछ गलत किया है क्या? मुझे ऐसे अवॉइड मत करो तुम। शहरबित ने तुरंत उसे बोला, फा कुछ भी नहीं हुआ है, जाने दो मुझे।
फलान बोलने लगा, अगर कुछ भी नहीं हुआ है तो तुम ऐसे बिहेव क्यों कर रहे हो, क्यों अवॉइड कर रहे हो मुझे? तुम उस क्यूट बॉयज पेज वाले फोटो की वजह से नाराज हो? सरबित ने उसे क्लियर कर दिया, नहीं फा, इससे उसका लेना देना कुछ भी नहीं है, बल्कि मैं तुमसे बोर हो गया हूँ और अब क्या चाहते हो तुम मुझसे? फलान को भरोसा नहीं हुआ। शेयर हमने कहा था कि हम दोस्त हैं। शेयर और इरिटेट हो गया। फा, मैंने ये कभी नहीं कहा कि हम दोस्त नहीं हैं। फलान उस पर चिल्लाने लगा, लेकिन अभी जो तुम कर रहे हो शेयर, उसका क्या मतलब है? ऐसे बिहेव कर रहे हो जैसे तुम्हारी लाइफ में मेरी कोई जरूरत ही नहीं है। शेयर ने उसे क्लियर समझा दिया, देखो फा, हमने जो भी किया वो बस एक फन था। मुझे अच्छा नहीं लगता कि तुम मेरे केयर करते हो, इससे मुझे अनकंफर्टेबल फील होता है, समझ गए तुम? फलान को अब भी भरोसा नहीं हुआ। शेयर, तुम अपने फीलिंग से डर रहे हो राइट? तुम्हें डर लग रहा है कि तुम भी मुझे वैसे ही मिस करने लगोगे जैसे मैं मिस करता हूँ, इसीलिए तुम मुझे अवॉइड कर रहे हो ना? फलान की बातें सुनकर शेयर के आंख में भी आंसू आ गए। फलान आगे बोलने लगा, शेयर ये बात बहुत स्ट्रेंज है, मैंने तुमसे भी ज्यादा लोगों के साथ नाइट स्पेंड किया है और ऐसा फील बिल्कुल नहीं हुआ पहले मुझे। फिर वो शेयर को किस करने लगा, पर शेरबित ने उसे एक पंच मार दिया। बस करो फा, ये एक्सक्यूज बनाना बंद करो कि तुम मुझे मिस कर रहे हो। सच तो ये है कि तुम मेरे साथ दोबारा नाइट स्पेंड करना चाहते हो, पर तुम्हारी ये बातें मुझे तुम्हारे साथ दोबारा नाइट स्पेंड नहीं करवा सकती, क्योंकि मैं कभी भी किसी के साथ दोबारा नहीं जाता, समझ गए तुम? शरबत रोते रोते वहां से चला गया। फा भी बहुत निराश हो गया, उसके आंख से भी आंसू बहने लगे। पिंग भी जल्दी जल्दी बाहर से बाहर आया, पर तब तक फा और शरबत दोनों वहां से जा चुके थे। टेप भी उस नामवान लड़की के साथ बाहर आया। उसने पिंग से फा के बारे में पूछा। पिंग ने उसे बताया वो शायद चला गया। टेप फिर पिंग को बोलने लगा, पिंग चलो नामवान को साथ में घर छोड़ देते हैं। लेकिन पिंग ने मना कर दिया, तुम जाओ टेप, उसे ड्रॉप कर दो, मुझे नींद आ रही है, मैं रूम जा रहा हूँ। टेप उसे कहता रह गया, पिंग मैं तुम्हारे रूम में ही रहता हूँ, तो तुम मेरे साथ क्यों नहीं चल रहे, तुम ऐसा कैसे कर सकते हो? पर पिंग उसके बातों को अनसुना करके आगे चला गया। और टेप को क्या मालूम था, पिंग तो बस अपने आंसू छुपा रहा था। नामवान ने मौके का फायदा उठाया। टेप मैं अपने पेरेंट्स के साथ नहीं रहती, डॉर्मेट्री में रहती हूँ। और इसी इरादे से उसने टेप का हाथ पकड़ा। टेप भी हैप्पी, दोनों उसके रूम आए। और इसके बाद जो हुआ ये सोच सोच कर तो पिंग की आंख से आंसू रुकने का नाम ही नहीं लेने लगे। उसे बहुत तकलीफ महसूस होने लगी क्योंकि आज उसने अपने प्यार को खो दिया। बस उसे इस बात की तसल्ली थी कि चलो कम से कम टेप दोस्त बनकर तो उसके साथ रहेगा, पर दिल तो मान ही नहीं रहा। पिंग अपने रूम के कोने में बैठकर रात भर रोता रहा। वहीं दूसरी तरफ फा और शेयर का हाल भी बढ़िया नहीं था। दोनों ही फूट फूट कर रोए जा रहे थे। एक अपने फीलिंग से दूर भाग रहा था तो दूसरा फीलिंग्स हर्ट होने पर रो रहा था। शेयर को उसके ट्विन ब्रदर का मैसेज भी आया। वो शेयर को कॉल बैक करने के लिए बोल रहे थे।
गियर भी प्रिंस के बारे में ही सोच रहा था कि क्या उसे प्रिंस का प्यार मिल पाएगा। आज की जो रात थी वो बड़ी ही मनहूस रात साबित हुई। इस रात ने हर किसी को रुलाकर छोड़ दिया, लेकिन ये टाइम है वह गुजर ही जाता है और इसके साथ एक नए अनएक्सपेक्टेड बदलाव भी आ जाते हैं। ठीक कल का दिन भी एक नए सवेरे के साथ एक नया बदलाव लाने वाला था। सुबह सुबह पिंग ने रूम का गेट खोला तो धड़ाम से टेप पीठ के बल जमीन पर गिर पड़ा। पिंग हैरान, टेप तुम यहाँ दरवाजे के पास क्यों सो रहे हो? टेप उसे डांटने लगा, पिंग मैंने कल रात कितने बार डोर नॉक किए पर तुमने खोला ही नहीं, तुम इतने ड्रंक हो गए थे इसीलिए तुमने शायद नहीं सुना। पिंग हैरान, टेप मुझे तो लगा था तुम नामवान के साथ नाइट स्पेंड करने वाले हो, क्या हुआ, उसके पेरेंट्स घर में ही थे क्या, इसीलिए तुम अंदर जाने के डेयर नहीं कर पाए? टेप ने फिर उसे डांट दिया, चुप करो पिंग, मैं इतना भी इजी नहीं हूँ, और वो डोरमेट्री में रहती है। फिर वो पिंग को साइड हटाकर शावर करने चला गया। पिंग सोचने लगा, इसका मतलब टेप ने उस लड़के के साथ नाइट स्पेंड नहीं किया, और ये सोच सोच कर तो पिंग खुशी से पागल होने लगा। उसने टेप को तुरंत नहाने के लिए बोला क्योंकि उन्हें फा से मिलने जाना है। टेप भी बाथरूम आया। उसने बाहर तो खुद को नॉर्मल दिखाया था, पर बाथरूम में आते ही वो सोच में पड़ गया क्योंकि कल रात वो ऑलमोस्ट नामवान के साथ नाइट स्पेंड करने वाला था, पर उसका दिल नहीं माना। उसके फीलिंग्स ने जवाब दे दिया, उसने शायद गलत इंसान को चुन लिया है, और वो रात को ही वहां से वापस आ गया। पर टेप को भी समझ नहीं आया कि ऐसा आखिर हुआ क्यों। तो आज के लिए बस इतना ही गाइस। मैंने आप लोगों से कभी नहीं पूछा कि आपको मेरी एक्सप्लेनेशन कैसी लगती है, कोई डेवलपमेंट की ज़रूरत है क्या, ऐसा कुछ है जो आप लोगों को समझ में नहीं आता तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। मैं हमेशा कमेंट्स को पढ़ती हूँ, तो आपके कमेंट से मुझे काफ़ी हेल्प मिलेगा। And thank you so much guys for watching the video.